हिंदू रीति रिवाज में दही खाकर घर से निकलने को शुभ माना जाता है और हमारे साथ बात करने के Thakur Jaiveer Singh जी, जो मैनपुरी सदर से चुनाव लड़ रहे हैं और पूर्व मंत्री भी रहे हैं। सर, आज तो बड़ा दिन है आपके लिए।
आज बस आज परीक्षा का दिन है और मैं समझता हूँ कि शुभ दिन होगा हमारे लिए नहीं, पूरे प्रदेश के लिए। आज का चुनाव उत्तर प्रदेश का भविष्य तय करेगा कि हम अपनी पुरातन संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम करते हुए लोगों को विकास और लोक कल्याण के लिए काम करेंगे या उत्तर प्रदेश में वो लोग जो विध्वंसकारी नीतियों के साथ मंसूबा पाले हुए हैं, उन लोगों को आज मैं समझता हूँ उत्तर प्रदेश की जनता विध्वंस करके आदरणीय योगी जी और मोदी जी की Double-engine की सरकार को पुनः बनाने के लिए जनादेश देगी। उसी क्रम में मैनपुरी का विशेष जनता का, जनता जनार्दन का आदेश मुझे मिल रहा है और रिकॉर्ड वोटों से हम लोग चुनाव जीतेंगे, ऐसी उम्मीद है। एक आहुति मैनपुरी वालों की भी उत्तर प्रदेश सरकार के लिए होगी।
मैनपुरी का जब भी जिक्र आता है ठाकुर साहब, मुलायम सिंह जी के लिए जिक्र आता है, अखिलेश यादव के लिए जिक्र आता है और ये माना जाता है कि मैनपुरी, इटावा और आसपास के इलाकों में मुलायम सिंह का बहुत गहरा होल्ड है। 2017 में ये होल्ड कम हुआ, क्या लगता है कि 2022 में वो फिर से रिपीट होगा और आप लोग एक बार इस जो यादव लैंड कही जाती है, सो कॉल्ड यादव लैंड, उस यादव लैंड में आप लोग एक बार फिर पताका फहराएंगे?
देखिए, आज हर वर्ग, धर्म और जात के लोग भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली से, उसकी रीतियों नीतियों से पूरा का पूरा वातावरण बदला हुआ है। और आपको एक चीज़ याद दिलाऊंगा कि 2007 में जब उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव हुए थे तो मुलायम सिंह जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि हमें तो भारत निर्वाचन आयोग ने हरा दिया। ये तब तब सफल होते हैं और तभी बैलेट पेपर की मांग करते हैं कि जब तक डंपिंग और गुंडई से पोलिंगों को डंपिंग का करते थे। यह निष्पक्ष चुनाव हुए 2007 में भी परिणाम उत्तर प्रदेश में खिलाफ आए और मैं समझता हूँ कि ये परिणाम भी निश्चित रूप से बेहतरीन होगा। मैनपुरी गढ़ नहीं बल्कि करहल सीट पे जहाँ अखिलेश जी कह के गए नामांकन करूंगा, दोबारा लौट के नहीं हुआ, पूरा परिवार सिमट के रह गया है, से वहीं पड़ा हुआ है करहल में। हम चारों की चारों विधानसभा जीत रहे हैं और ये अब इतिहास की बातें हो गई कि मुलायम सिंह यादव का गढ़ है।
क्या अभी भी गुंडई हो रही है?
गुंडे निश्चित रूप से हमला हुआ, एसपी सिंह बघेल पे हमला हुआ, आदरणीय हमारी राज्यसभा की सांसद गीता शाक्य जी पे, हमारे कई कार्यकर्ताओं पे हमले हुए जिनके मुकदमे पंजीकृत हुए। ये गुंडई पे तो आमादा है, ये परंपरा है इनकी और उसी गुंडई पे आमादा है समाजवादी पार्टी के लोग। लेकिन जनता जनार्दन जब अंगड़ाई लेती है तो गुंडई धरी की धरी रह जाती है और इस बार भी इनकी गुंडई जनता ने अपने हाथ में चुनाव ले लिया है। जनता जनार्दन का पूरा आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को है, तो गुंडई नाकाम होगी, जनता की जीत होगी, जनता जनार्दन के जनादेश का सम्मान होगा।
हमारे साथ मिसेस जयवीर सिंह जी भी हैं। मैडम, सर के लिए कुछ शुभकामना देंगी?
<laughs> बस जीत की है, जीत मिली। मैनपुरी सदर की जनता से अपील है कि वो कमल के फूल का बटन दबाएं।
कमल के फूल का बटन दबाएं। तो जाहिर सी बात है Thakur Jaiveer Singh जी पुराने नेता हैं, विधायक रहे हैं पहले भी दो बार और तीसरी बार फिर से चुनाव मैदान पर हैं और पूर्व मंत्री रहे सरकार में, और इन्हें उम्मीद है कि ये जो मुलायम सिंह जी का गढ़ माना जाता है मैनपुर में, एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी यहाँ प्रचंड जीत के साथ अपना परचम लहराएगी। कैमरामैन राजेश के साथ Neeraj Pandey, ABP news, Mainpuri.